रवी विप्डन वर्स दोहजर चॉबिस पच्चिस में मूलिस मर्थन योजना के अंतरगत गेहु क्रैनीती के नुसार किसानों को सरकारी क्रै केंद्रों पर गेहु बेचने हेतू विभाग ये पोर्टल पर पंजी करण कराना अनिवार्य होगा। ये पंजीन क्रशक स्वैम अत्वाजन सूचना केंद्र के माध्यम से अत्वा साइवर कैफे वराज के क्रैक केंद्र के माध्यम से कराया जा सकेगा। जनपद एटा में इस वर्ष समस्त क्रैस अंस्थाओं के कुल 84 गेहु क्रैक केंद्र स्थापित किये गए है। जनपद में अभी तक 2168 क्रश को द्वारा पोर्टल पर गेहु विक्रे हे तू पंजी करण कराया गया है। एवं पंजी करण में प्रगती लाए जाने हे तू समस्त न्याई पंचायतों में करमचारियों की ड्यूटी लगाई गई है। जिला खाद वित्रन अधिकारी नंद किशोर ने अवगत कराया कि बुद्वार को मंडी समिती एटा में इस्थित गेहु क्रे केंदर पर क्रशक महिपाल सिंग का 40 कुंटल क्रे किया गया एवं माला और शौल पहना कर स्वागत किया गया। इसी प्रकार जलेसर मंडी में खाद विवाग के गेहु क्रे केंदर पर क्रशक भी पन्ना लाल से 10 कुंटल गेहु क्रे किया गया एवं क्रशक को मिठाई खिला कर और माला पहना कर स्वागत किया गया है। सुनिल कुपता के साथ मैं नैंसी गॉत्तम हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें।